दोस्तों, स्वागत है आप सभी को और एक कमाल और धमाकेदार वीडियो में। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं 25 पैसे के दो सबसे कीमती सिक्कों के बारे में और आपको बताएंगे ये 25 पैसे के दो कीमती सिक्के अपने कलेक्शंस के लिए आप लोग कहां से खरीदेंगे या फिर अपने कलेक्शन से कैसे आप लोग उसे बेच सकते हो। तो वीडियो में बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों देखिए, बेसिकली 25 पैसे का जो कॉइन है वो 1957 से लेके नाइन, अ, 2002 तक मिंट हुआ है, यानी कि 57 से लेके 2002 तक मिंट हुआ है और अलग-अलग टाइप में, टाइम में अलग-अलग वेरिएंट का कॉइन, अ, मतलब मिंट हुआ था। तो इसमें कुछ टाइम तक सिर्फ निकल मेटल से कॉइन्स बने थे, फिर उसके बाद कॉपर निकल के मिक्स, अ, जो मेटल है उससे कॉइन्स ढलाई हुए थे, फिर जाके एफ एस एस धातु से कॉइन ढलाई हुआ। तो इसी तरह से 1957 से लेके 2002 तक मतलब अलग-अलग मेटल इस्तेमाल करके अलग-अलग पैटर्न का कॉइन रिलीज़ किया गया, ठीक है ना। तो अब सभी कॉइन्स तो रेयर नहीं है। आज बेसिकली हम लोग दो वेरिएंट का कॉइन के बारे में डिस्कस करेंगे जो सिर्फ निकल मेटल से बना था 1957 से लेके 1968 तक। उस कॉइन के बारे में हम लोग आज बात नहीं करेंगे। हम लोग आज बात करने वाले हैं एक तो कॉपर निकल धातु से जो कॉइन ढला था उसके बारे में और एक एफ एस एस धातु यानी कि फेराटेक स्टेनलेस स्टील। इस दोनों कॉइन के बारे में डिटेल्ड, आ, बताएंगे, डिटेल आप सभी के साथ शेयर करेंगे। साथ ही कितना कीमत है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा रेयर कॉइन है, कई हज़ार गुना ज़्यादा इसका कीमत है इस कॉइन के मतलब। तो अभी हम लोग डिटेल्स बात करेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे numismatic के हर सही खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए सिंपली करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक के, ताकि जिसके पास भी 25 पैसे का ये दोनों कॉइन जो हम बता रहे हैं वो है उन तक वीडियो पहुंचे और उन्हें भी अच्छे खासे नॉलेज हासिल करने का मौका मिले। साथ ही वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा आप सभी के पास rare collection में कौन से कौन से नोट्स एंड कॉइन्स अवेलेबल है। दोस्तों देखिए, 25 पैसे का जो कॉइन है ना, ये तीन, अ, वेरिएंट में मिंट हुआ था। तो जानकारी के लिए आप सभी को बता दें, सबसे पहला जो वेरिएंट था वो 1957 से लेके 1968 तक, यानी 57 से लेके 68 तक कंटिन्यूअसली ढलाई हुआ। और इसमें कॉइन में इस्तेमाल हुआ था आपका सिर्फ निकल मेटल का इस्तेमाल किया गया था। डिटेल आप सभी के साथ शेयर कर रहे हैं, आपको इसकी स्क्रीन पे देखने को मिल रहा होगा ये कॉइन, ये एक 25 नया पैसा है, यानी कि ये 25 पैसा नहीं है, 25 पैसा आने से पहले 25 नया पैसा आया था। तो 25 नया पैसा का इमेज आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे, आ, दोनों साइड, बहुत साइड आपको नोट, अ, कॉइन का दिख रहा है। तो कॉइन का एक साइड में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अशोका स्तंभ है, उसके बाद भारत और इंडिया हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा है। और दूसरे हिस्से में यहाँ पे देखिए रुपए का चौथा भाग और नीचे लिखा है डिनोमिनेशन 25 और नीचे लिखा है नए पैसे, उसके नीचे है मिंटिंग ईयर, यानी कि इसमें लिखा है रुपए का चौथा भाग, ठीक है ना, यानी कि जिसे हम लोग कहते हैं चवन्नी, अपने देसी भाषा में तो 25 पैसे को हम लोग कहते हैं चवन्नी। तो ये सबसे पहला वेरिएंट है 25 नया पैसा का, यानी कि 1957 से 1968 तक इसको मिंट किया गया था।
और इसकी डिटेल की अगर हम बात करें तो इसमें निकल मेटल का इस्तेमाल किया गया था। वेट था इसमें 2.5 ग्राम्स, साइज था 19 mm और शेप था सर्कुलर, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इस कॉइन की डिटेल्स को हम लोग स्किप करेंगे, इस कॉइन के बारे में हम बात नहीं करेंगे। आज हम बात करने वाले हैं बेसिकली दो वेरिएंट की, इसके बाद के जो दो वेरिएंट थे उनके डिटेल्स के बारे में और वो कैसे आप सेल या परचेस करेंगे वो चीज़ डिस्कस करेंगे। तो इसके बाद जो कॉइन ढलाई हुआ वो 1972 से लेके 1992 1990 तक ढलाई हुआ, यानी कि 1972 से लेके 1990 तक कॉन्टिन्यूसली इस कॉइन को मिंट किया गया, जो कि आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहा होगा। इस कॉइन में मेटल इस्तेमाल किया गया था कॉपर और निकल, और पैटर्न भी हल्का चेंज कर दिया गया। और इस बार ये 25 नया पैसा नहीं था, ये 25 पैसा था। तो स्क्रीन पे आप ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आएगा। इस कॉइन के एक हिस्से में अशोक स्तंभ और भारत, इंडिया, हिंदी और इंग्लिश में लिखा है। दूसरे हिस्से में ऊपर 25 पैसे लिखे हैं, जबकि पहले के कॉइन में लिखा हुआ था रुपए का चौथा भाग, ठीक है। तो इसमें 25 पैसा देखने को मिलेगा। डिनोमिनेशन भी काफ़ी बड़ा कर दिया गया, 25, उसके बाद नीचे मिंटिंग ईयर और मिंट मार्क। तो ये कुछ चेंजेस किया गया। पहले का कॉइन में आपको डिनोमिनेशन के ऊपर रुपए का चौथा भाग लिखा था, इसमें 25 पैसे लिखा है, ठीक है ना। तो कुछ चेंजेस कर दिए गए 1972 से लेकर 1990 के बीच में ये कॉइन ढले थे। और इस कॉइन की डिटेल्स की बात करें तो कॉपर निकल मेटल इस्तेमाल हुआ था, वेट 2.5 ग्राम था, साइज था 19 mm और शेप था सर्कुलर, ठीक है। ये जो हमारा दूसरा पैटर्न है 25 पैसे का ये कॉइन है। इसके बाद हमारा आता है तीसरा कॉइन। तीसरा कॉइन ढलाई होता है 1988 से लेके 2002 तक रेगुलर, यानी कि 1980, 1988 से 2002 तक रेगुलर इस कॉइन को ढलाई किया गया, जिस कॉइन को एफएसएस धातु से बनाया गया था, यानी कि स्टील, स्टील से, फेरेटिक स्टेनलेस स्टील कहा जाता है इसे। इस कॉइन को ये थर्ड कॉइन है 25 पैसे का। सबसे पहला था 25 नया पैसा, उसके बाद आया 25 पैसा, अब ये भी आया है 25 पैसा, लेकिन ये छोटे साइज में है, स्टील में आया है ये। तो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा इसका डिटेल। देखिए कॉइन का एक हिस्से में ऊपर छोटा सा अशोक स्तंभ है, नीचे बड़ा सा डिनोमिनेशन है 25 का। उसके बाद लेफ्ट साइड में भारत और पैसे हिंदी में लिखा है और इधर राइट साइड में इंडिया और पैसे इंग्लिश में लिखा है। वहीं एक हिस्से में बड़ा सा यहाँ पे राइनो का लोगो देखने को मिलेगा, यानी कि गेंडा वाला जो 25 पैसा कॉइन कहा जाता है वो यही है। और जस्ट उसके ऊपर यहाँ पे मिंटिंग ईयर और मिंट मार्क है। तो ये कुछ इसका डिटेल है, फिजिकल ओवरव्यू है। और इसके एलिमेंट्स की बात करें तो ये पीरियड 1988 से लेकर 2002 तक ये कंटिन्यूली मिंट किया गया था। मेटल इसमें इस्तेमाल होता है फेराटेक स्टेनलेस स्टील। वेट था इसका 2.85 ग्राम्स, जो कि पहले के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया गया था। साइज 19 mm था और शेप था इसका सर्कुलर। तो ये तो हो गया तीनों कॉइन्स की डिटेल्स के बारे में, लेकिन हम लोग जो 25 नया पैसा है उसको स्किप करते हैं और हम लोग अभी according to Indian coinage book है उसके अकॉर्डिंग हम लोग अभी जो दूसरा पैटर्न और तीसरा पैटर्न है, यानी कि 1972 से लेकर जो 1990 तक था और 1988 से लेकर जो 2002 तक कॉइन था, उसके बारे में आपको कॉइनेज, इंडियन कॉइनेज बुक के अकॉर्डिंग आप सभी को लाइव प्रूफ के साथ इसका प्राइस हम आप सभी को दिखाएंगे और उसको कैसे आगे चल के सेल या परचेज कर सकते हो वो भी चीज़ें बताएंगे। तो अभी सीधे आप लोग मोबाइल स्क्रीन पे चलेगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप सभी के साथ 25 पैसे के बारे में अच्छे विस्तार नॉलेज शेयर किए हैं। तो अभी चलिए सीधे मोबाइल स्क्रीन पे और दिखाते हैं यहाँ पे कितने कितने प्राइसेस है, क्योंकि हमने पहले ही बताया था 25 पैसे का सबसे ज़्यादा कीमती सिक्के हैं ये दोनों कॉमन सर्कुलेशन का, ठीक है ना। तो अब चलिए सीधे मोबाइल स्क्रीन पे। दोस्तों यहाँ पे 25 नया पैसा को स्किप करने के बाद हमारे पास आता है ये 25 पैसा, जो कि मैंने बताया था 1972 से लेकर 1990 तक जो मिंट हुआ था। इस कॉइन की फिजिकल ओवरव्यू हो या फिर डिटेल्स हो, हमने ऑलरेडी शेयर कर दिया। अब हम बात करेंगे इस कॉइन में कौन सा ईयर का कॉइन रेयर है या फिर कौन सा मिंट का कॉइन रेयर है और क्यों रेयर है और कितना प्राइस है उसका। तो फिजिकल ओवरव्यू ऑलरेडी आप लोगों ने देख चुका है, फिर भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बुक के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे ये सारे उनका डिटेल्स है, क्या क्या कितना कितना इसमें एलिमेंट्स हैं, वो सारी चीज़ आप लोग देख सकते हैं। लेकिन अब बात आती है इसकी प्राइस की और कहाँ की मिंट का प्राइस ज़्यादा है। तो इधर हम लोग पलटेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग देखिए ध्यान से 1989, यानी कि इधर सभी जो ईयर का है इसका प्राइस देखिए, वेरी फाइन में पाँच, एक्स्ट्रा फाइन में दस रुपये, यूएनसी में पंद्रह रुपये। लेकिन 1989 देखिए, 1989 को बिल्कुल गौर करिए आप लोग, 1989 में ये कॉइन तीन मिनट्स में ढला था, बॉम्बे मिंट, कलकत्ता मिंट और हैदराबाद मिंट, ठीक है। तो 1989 का बॉम्बे मिंट और कलकत्ता मिंट का कॉइन रेयर नहीं है। ये देखिए बॉम्बे मिंट का तो बिल्कुल कॉमन कैटेगरी में है, कलकत्ता मिंट का जो कॉइन है वो स्केयर कैटेगरी में है और जो हैदराबाद मिंट का कॉइन है वो रेयर में है, ठीक है, रेयर कैटेगरी में है। और हैदराबाद मिंट का अगर 1989 का कॉइन आपके पास है तो वेरी फाइन कंडीशन में इसका मिल सकता है एक हज़ार रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में दो हज़ार रुपये और यूएनसी कंडीशन में ये दिला सकता है तीन हज़ार रुपये। देख सकते हैं आप लोग, रेयर कैटेगरी में है ये। तो ये रहा हमारा पच्चीस पैसे का जो पहला कॉइन है इसके बारे में। और आप लोग इसको लाइव प्रूफ के साथ इसका प्राइस आप लोगों ने देखा है, कैसे सेल परचेज करना ये भी चीज़ आपको मालूम चलेगा एंड में, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा बिल्कुल। अब हम लोग चलेंगे जो दूसरा मॉडल है 25 पैसे का जो दूसरा पैटर्न है। तो दूसरा जो पैटर्न है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, ये पैटर्न आप लोग देखिए, राइनो वाला पैटर्न जो हमने आप लोगों को बताया था। तो यहाँ पे लाइव आपके सामने ही है, जो भी चीज़ें हैं स्किप नहीं करना वीडियो को। तो यहाँ पे देखिए इस वीडियो का, इस कॉइन का फिजिकल ओवरव्यू ऑलरेडी आप लोगों ने देख रखा है और इसका जो एलिमेंट्स वगैरह है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इसमें अब बात आती है कि कौन सा ईयर का और कौन सा मिनट्स का कॉइन रेयर है, ये चीज़ जानना आपसे बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ये कॉइन 1988 से लेके 2002 तक मिंट हुआ था लगातार, ठीक है ना। तो 1988 से लेकर 2002 का सभी कॉइन्स रेयर नहीं है।
तो यहाँ पे अगर हम लोग इसका रेयरिटी पता करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 1993, ठीक है ना, 1993 में ये कॉइन चारों मिंट में मिंट हुआ था। बॉम्बे मिंट से भी मिंट हुआ था, कलकत्ता मिंट से मिंट हुआ था, हैदराबाद मिंट से भी मिंट हुआ था और नोएडा मिंट से भी मिंट हुआ था, ठीक है, 1993 में। लेकिन सभी मिंट्स का कॉइन रेयर नहीं था। आप लोग देख सकते हैं बॉम्बे मिंट्स का जो कॉइन रिलीज हुआ था वो स्केयर कैटेगरी में था। उसी तरह से कलकत्ता मिंट का जो कॉइन था वो भी स्केयर कैटेगरी में था। हैदराबाद मिंट का जो कॉइन था वो था रेयर और नोएडा मिंट का जो कॉइन था वो था कॉमन। तो यहाँ पर रेयर सिर्फ है हैदराबाद मिंट का, इससे पहले वाला भी कॉइन जो रेयर था वो हैदराबाद मिंट का ही था। तो हैदराबाद मिंट का अगर कॉइन आप सभी के पास है 1993 का, तो ये एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में तीन हज़ार रुपये दिला सकता है और यूएनसी कंडीशन में चार हज़ार रुपये दिला सकता है, ठीक है ना। तो ये दो चीज़ें आप लोग देख लो बिल्कुल ध्यान से, तीन हज़ार और चार हज़ार। तो दोनों कॉइन्स का लाइव प्रूफ के साथ प्राइस हमने शेयर किया आप सभी के साथ, और कौन सा मिंट्स का कौन सा ईयर का कॉइन होना चाहिए ये भी चीज़ आप लोगों को दिखा दिया। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही आप सभी से बता दूं कि आने वाले टाइम में कई सारे एग्जीबिशंस लगने वाले हैं, उन सभी एग्जीबिशंस में विजिट करके अगर आप सभी के पास ये ईयर और मिंट्स का कॉइन अवेलेबल है तो वहाँ पे जाके आप लोग इसको सेल भी कर सकते हो या फिर अपने कलेक्शन में रखने के लिए इन कॉइन्स को परचेज भी कर सकते हो। तो यही था आज के वीडियो में। Thanks for watching.